नमस्कार, मैं Abhay Singhaniya और ये मेरी छोटी बहन।
मैं Shagun Singhaniya आप सभी लोगों का अपने YouTube channel Sji Coaching Classes पर एक बार फिर से जोरदार स्वागत करती हूँ।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इससे पहले भी मैंने अपना एक वीडियो बनाया था, अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आज हम लोग बात करेंगे यूपी के बारे में, तो आइए स्टार्ट करते हैं।
उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी?
24 जनवरी 1950।
आप बताइए उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाते हैं?
24 जनवरी।
उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितनी है?
लगभग 20 करोड़।
क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है?
फोर्थ।
जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है?
पहला।
Very good. आप बताइए उत्तर प्रदेश की सीमा किस देश से लगती है?
नेपाल से।
उत्तर प्रदेश की सीमा भारत के कितने राज्यों से लगती है?
8 स्टेट प्लस 1 यूटी।
उस यूटी का क्या नाम है?
न्यू दिल्ली।
Very good. और किस देश से लगती है?
नेपाल से।
नेपाल की राजधानी क्या है?
काठमांडू।
नेपाल के पीएम का क्या नाम है?
केपी ओली।
उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है?
इलाहाबाद।
इलाहाबाद का नया नाम आपको पता है?
प्रयागराज।
Very good. उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है?
महोबा।
Very good. उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है?
गौतम बुद्ध नगर।
उत्तर प्रदेश में सबसे कम साक्षरता वाला जिला?
श्रावस्ती।
Very good. उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजाति का क्या नाम है?
थारू।
कहाँ पाई जाती है?
गोरखपुर में।
Very good. Shagun, आप बताइए उत्तर प्रदेश का प्रमुख नृत्य क्या है?
कर्मा मयूर झूला।
उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है?
गंगा।
और प्रमुख नदियां कौन सी हैं?
गंगा और यमुना।
गंगा की लंबाई कितनी है?
1655।
आप बताइए गंगा कहाँ से निकलती है?
गंगोत्री से।
गंगा कहाँ जाकर गिरती है?
बंगाल की खाड़ी में।
गुड। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है?
योगी आदित्यनाथ।
और फर्स्ट मुख्यमंत्री कौन बने थे?
गोविंद वल्लभ पंत।
उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है?
आनंदीबेन पटेल।
उत्तर प्रदेश में ताजमहल है, किसने बनवाया था?
शाहजहां ने।
ताजमहल कहाँ है?
आगरा में है।
आगरा। आगरा किस नदी के किनारे है?
यमुना।
गुड। आपको बताना है ताजमहल किसकी याद में बनवाया गया था?
मुमताज महल की याद में।
आगरा का किला किसने बनवाया?
अकबर ने।
गुड। उत्तर प्रदेश की फर्स्ट महिला राज्यपाल कौन थी?
सरोजिनी नायडू।
राज्यपाल का उल्लेख किस अनुच्छेद में है?
153 में।
वेद पता है?
यस।
वेद का मतलब क्या होता है?
ज्ञान।
बताइए शगुन, वेद कितने हैं?
चार।
किसी एक वेद का नाम बताओ
ऋग्वेद,
और बताओ।
सामवेद, यजुर्वेद।
Very good. ये बताइए गायत्री मंत्र किस वेद से लिया गया है?
ऋग्वेद से।
Very good. ये बताइए महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था?
2 अक्टूबर 1869 में।
उस दिन क्या मनाया जाता है?
अहिंसा दिवस मनाया जाता है और गांधी जयंती मनाई जाती है।
उसी दिन किसी और महापुरुष का भी जन्म हुआ था?
Yes sir.
किसका हुआ था?
लाल बहादुर शास्त्री।
लाल बहादुर शास्त्री भारत के क्या थे? प्रधानमंत्री बने थे या राष्ट्रपति?
भारत के वो थर्ड पीएम बने थे।
पीएम। गुड। बताइए उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? एनिमल क्या है?
बारहसिंघा।
आप बताइए उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है?
सारस।
बताना है शगुन वर्मा आपको, हड़प्पा सभ्यता जो है उसकी खोज कब हुई थी, किस सन में हुई थी?
1921 को।
हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया है?
मोहनजोदड़ो में।
अच्छा, ये बताइए पांडवों में सबसे बड़ा भाई कौन था?
युधिष्ठिर।
टीचर्स डे कब मनाते हैं?
5 सितंबर।
चिल्ड्रंस डे कब मनाया जाता है?
14 नवंबर।
शगुन आप बताइए वन ईयर में कितने मंथ होते हैं?
ट्वेल्व मंथ।
फर्स्ट मंथ कौन सा आता है? फर्स्ट मंथ कौन सा आता है?
जनवरी।
लास्ट मंथ
दिसंबर।
दिसंबर में 25 दिसंबर को क्या मनाते हैं?
Christmas day.
Very good. आप बताइए नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ है?
बिहार में।
बिहार की राजधानी का नाम बताइए।
पटना।
बिहार के मुख्यमंत्री कौन है?
नीतीश कुमार।
गुड। आप बताइए राजस्थान के सीएम का क्या नाम है?
अशोक गहलोत।
राजधानी
जयपुर।
जयपुर को हम किस नाम से जानते हैं?
पिंक सिटी के नाम से।
अच्छा, ये बताइए मानव द्वारा उपयोग किया गया पहला धातु क्या था?
तांबा।
गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है?
ऋग्वेद से।
चौदह नवंबर को क्या मनाया जाता है?
Children's day.
चिल्ड्रंस डे चौदह नवंबर को ही क्यों मनाते हैं?
क्योंकि इस दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म हुआ था। वो बच्चों से बहुत प्यार करते थे, इसलिए उनके जन्मदिन पर चिल्ड्रंस डे हम लोग मनाते हैं।
बच्चे उन्हें प्यार से क्या कहते थे?
चाचा नेहरू।
गुड। बताइए सोलर सिस्टम में कितने प्लेनेट हैं?
एट.
कौन कौन से?
Mercury, Venus, Mars, Earth, Jupiter, Saturn and sorry Uranus, Neptune.
Red planet किसे कहते हैं?
Mars को,
बिगेस्ट प्लेनेट,
जुपिटर को,
कोल्डेस्ट,
नेपच्यून को,
स्मॉलेस्ट
मरकरी को,
और ब्राइटेस्ट जो सबसे चमकीला होता है?
वीनस को। ये था हमारे यूपी के बारे में डिस्कशन। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, bye bye.